इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्रीमती कांता देवी, श्री कीर्तिश, श्रीमती मनीषा, श्री अंशुल, श्रीमती ईशिता, हिमांशु जी रूमी एवं समस्त तलाटी परिवार। Firm Kirtish motor parts, Ghatol, जिला बांसवाड़ा, राजस्थान। श्री मोहनलाल जी, श्रीमती सुशीला देवी, श्री पारस कुमार, श्रीमती सरोज, प्रवीश, शिम्मी, हेमान्या, धीरावत परिवार। Firm Hukmi Chand, Amritlal, H A textile, Ghatol, जिला बांसवाड़ा, राजस्थान। श्रीमती कंकु देवी, श्री सुरेश चंद्र, श्रीमती संगीता, श्री सुधांशु, श्रीमती दिव्या, श्री अंशुल, श्रीमती आस्था, रियार्थ मुंगाड़िया परिवार। फर्म रियार्थ एम्पोरियम, घाटोल, जिला बांसवाड़ा, राजस्थान।
लोग सोचते होंगे कि बिना उसके भी तो पूज्य बन सकती है प्रतिमा, तो ऐसा लिखा है जो प्राचीन प्रतिमाएं होती है सौ वर्ष हो जाते हैं उनको, तो अगर प्रतिष्ठा नहीं भी होती है तो पूज्य जैसी हो जाती हैं। भाई पुरानी होती हैं जो प्रतिमाएं सौ वर्ष से अधिक। लेकिन जो वर्तमान में जो प्रतिमाएं होती हैं वो जब ही पूज्य बनती हैं जब उनमें पूरे पांच कल्याणक हो जाते हैं, और पांच कल्याणक के माध्यम से उनके अंदर विशुद्धि बढ़ती है। साधु संत के माध्यम से विशुद्धि बढ़ के फिर उन पर संस्कार दिए जाते हैं, और दिगंबर मुनि महाराज के द्वारा जो संस्कार होते हैं वह दिगंबरत्व उसके अंदर प्रतिमा के अंदर आ जाता है। ऐसा बोलते हैं कि जिसने स्वयं वस्त्र उतारे हैं या जो दिगंबर हैं वही दिगंबर प्रतिमाओं को सूर्य मंत्र देने के अधिकारी हुआ करते हैं। अब अन्य विशेष स्थितियों में बात अलग होती है, उसके बारे में हम अभी चर्चा नहीं करेंगे। तो इस प्रकार से इससे जीवन की कालीमा कम होती है। इसी प्रकार से जब भगवान का जन्म होता है तो समन समस्त दिशाएं, आकाश निर्मल हो जाता है, शीतल सुगंधित पवन बहने लगती है और शंखनाद होता है, भेरीनाद होता है, सिंहनाद होता है, घंटानाद होता है। ऐसा बोलते हैं कि एक क्षण के लिए शांति मिल जाती है नरकों में भी जब भगवान का जन्म होता है। इसी प्रकार से ऐसा भी सुनते हैं कि जब जन्म होता है तो सात कदम चल के जो इंद्र आदि होते हैं वह नमस्कार करते हैं। तो ये सब आपको देखने को मिलेगा। हो सकता है किसी का पुण्य इतना प्रबल नहीं हो कि देखने नहीं मिल पाए, समस्याएं आ जाती है लोगों की। पुण्यशाली तो वही होते हैं जिनको ऐसे अवसर देखने का सौभाग्य प्राप्त होता है, लेकिन अंतराय कर्म का कोई भरोसा नहीं, किसी को कोई बीमारी हो सकती है, किसी को सूतक लग जाता है। इसलिए पहले से विशुद्धि बढ़ाओ कि ऐसे अवसर हमें देखने को मिले, प्राप्त हों, तब जाकर प्राप्त हो पाते हैं। तो यह संस्कारों के माध्यम से मानव महामानव बन जाते हैं। इस प्रकार से पवित्र आत्माओं के यह महोत्सव मनाए जाते हैं। और ये प्रक्रिया कई बार आपने देखी होगी। कई लोग तो सोचते हैं कि हमने तो कई बार देखा, क्या देखना।
शादी में तो बड़े ठाट बाट के साथ जाते हैं, किसी का कोई पार्टी आदि हो तो बुलाता है तो बड़े सज धज के जाते हैं, लेकिन भगवान के महोत्सव मनाने का तो आप और अच्छे से सौभाग्य समझकर इस कार्य में सहभागिता लेना चाहिए, उदासीन नहीं होना चाहिए। कई लोग हम देखते हैं जब बोली आदि लगती है तो उदासीन जैसे बैठ जाते हैं। कई लोग तो घर से नहीं आते हैं। क्यों नहीं आते हैं? कि अभी ऐसा नहीं कि हमें पात्र बनना पड़े, लोग कमेटी के लोग बोलेंगे, ज़बरदस्ती करेंगे। देखो, ये तो अपना सौभाग्य समझो कि पाप के कार्यों में तो बहुत सारे लोग आ जाएंगे, इकट्ठे हो जाएंगे, लेकिन पुण्य के कार्यों में जो इकट्ठे होते हैं बड़े सौभाग्यशाली होते हैं। ऐसा नहीं सोचना कि ऐसा ही मिल रहा है अवसर, ऐसे तो होते रहेंगे, आगे फिर हम लाभ ले लेंगे, आगे का कोई भरोसा नहीं। अभी तो बड़े सौभाग्य से ऐसा अवसर प्राप्त हुआ है, सात सौ वर्ष बाद यह जो अवसर हो रहा है प्राप्त, भले ही मानस्तंभ की प्राण प्रतिष्ठा होना हो, मान मानस्तंभ की तो प्राण प्रतिष्ठा अलग से भी हो सकती थी और जरूरी नहीं कि पंचकल्याणक होते, लेकिन लोगों के मन में एक अलग ही अद्भुत एक भावना होती है कि नहीं, छोटे छोटे गांव वाले भी देखा जहां पे पांच घर हैं उनकी भी यही भावना है, है ना, कि हम पंचकल्याणक करेंगे। हमने देखा है बल्कि बड़े बड़े नगरों में, बड़े बड़े शहरों में इतने अच्छे से ठाट बाट से उतने पंचकल्याणक नहीं हो पाते हैं। क्यों नहीं हो पाते? उधर समाज बटी रहती है, मंदिर में अलग अलग मंदिर अपने अपने रहते हैं, लेकिन एक नगर होता है ना, छोटे छोटा सा गांव भी होता है ना, उधर बड़ी एकता होती है। तो सबको मिलकर के यह कार्य संपादित करना है। किसी एक व्यक्ति का काम नहीं होता है ये कि लोग सोचते होंगे कि कोई भी एक व्यक्ति कर लेगा, हमें क्या करना है। तो इस प्रकार से देखकर मुसीबत में लोग खास कर निकल जाते हैं, परेशानियों को देख झांक कर निकल जाते हैं। काम जब आता समाज की सेवा का, कोने में बैठ बैठ कोने में बैठ मोबाइल से चिपक जाते हैं। <laughs> आज पूरा दुनिया है ना मोबाइल में है, घर में भी लोग बैठे अलग अलग अपने चला रहे हैं। इधर भी लोग क्या करते हैं जब आते हैं ना, इधर स्वाध्याय चल रहा हो, प्रवचन चल रहे हो, कोई कार्यक्रम चल रहा हो, तो लोग अपडेट देखते रहते हैं। और सबसे बड़ी टेंशन का काम, पहले सूतक वगैरह लगता था तो कम लगता था। क्यों लगता था? क्योंकि बाद में सूचना मिलती थी, इतने साधन नहीं थे। अब इस काल में तो अपडेट पूरा रहता है, फैमिली ग्रुप रहता है, उसमें तुरंत डल जाता है। कई लोग कहते हैं महाराज जी हम जानते नहीं, पहचानते नहीं, और उनने फोन कर दिया या मोबाइल पे मैसेज आ गया, आप सूतक पालन करना पड़ेगा। और शादी वादी में तो बुलाते नहीं, वो सूतक की सूचना पहले देते, लेकिन कई लोग तो ये बोलते हैं ना कई नगरों में कि हमारी जो पीढ़ी है ना इकट्ठी रहें, एकता, इसलिए हम सूतक एक समान मानते हैं। ये गलत है, क्योंकि ज़्यादा सूतक मानोगे तो उतने दिन अभिषेक, पूजन, आहार दान से वंचित रहोगे, धार्मिक क्रियाओं से, तो पाप का अर्जन होगा। ज़्यादा पालना भी महादोष है और बिल्कुल नहीं पालना ये भी दोष है। कई लोग बोलते कर्नाटक वगैरह में, कर्नाटक में या दिल्ली विल्ली साइड में कि अच्छा रहा पंद्रह दिन छुट्टी मिल गई। बताओ कैसे लोग हैं। कर्नाटक में तो लोग भगवान का नाम नहीं लेते हैं, सूतक में भगवान का नाम नहीं लेना। ये सब गलत परंपराएं हैं। अपनी पीढ़ी का निर्धारण कर लें, इसके बारे में हमने पहले डिटेल में बता चुके हैं। आज तो ये फाइनल मैच है ना, आज <laughs> फाइनल मैच जानते ना <laughs> फाइनल में क्या होता है, जो पूरा सार रहता ना पूरे चतुर्मास का, वो दिया जाता है। एक दिन और हमने दिया था उसका फर्स्ट पार्ट, आज सेकंड पार्ट है, अब थर्ड पार्ट कब आएगा हमें नहीं मालूम। तो ये पीढ़ी का हम बताए दे रहे हैं, पूरी दुनिया के लिए बता रहे हैं, ये पूरे भारत के लिए। लोग ये कैलकुलेशन हमने पूरा लगाया, इसमें हमने पी एच डी की कि यूनिवर्सिटी नहीं थी कोई, बिना यूनिवर्सिटी के हमने पी एच डी कर ली। तो सात पीढ़ी के बाद ना तो सूतक लगता है, जो जन्म लेता ना बच्चा उससे गिन के सातवीं तक जाना है, ऊपर तक। अब मरण होता है तो ऊपर से नीचे तक गिनना है, इसका डिटेल हमने पहले बता चुके हैं, आज डिटेल नहीं बताएंगे। सीधा सीधा हिसाब है, जो बुजुर्ग हमारे एक्सपायर हो गए हैं या जिंदा भी हैं, सात पीढ़ी के बाद हमें गिनना नहीं है उनको। ऊपर के कम करते जाओ, नीचे जो बच्चे हो रहे हैं, अपने जितने लोग हैं ना सब घर में अपने चार्ट बना लें। सूतक से बचने का सबसे अच्छा उपाय बता रहे हैं, दुनिया में इससे अच्छा उपाय नहीं मिलेगा आपको, इससे अच्छी स्कीम नहीं मिलेगी। पीढ़ी गिनने में ही लफड़े हैं सब, और पीढ़ी पीढ़ी में ही गड़बड़ हो जाता है, इसलिए सात पीढ़ी तक गिनना है, उसके आगे पीछे लगता ही नहीं। लोग क्या करते हैं, ऊपर तक गिनते जाते हैं और शादी आदि में देखो, जब आपका बंटवारा हो गया है, काय का प्रॉपर्टी का बंटवारा हो गया, मकान दुकान सब बट गए, बस पीढ़ी नहीं बटती है। क्यों नहीं बटती? कि इसमें तो फ्री वाला काम है, और वो सोचते कि अच्छा रहा, हम तो पाल ही रहे, ये भी पालें तो अच्छा रहेगा। तो ये गलत परंपरा है। ये पूरे भारत के लिए हमारा कहना है कि जो भी ऐसा करते हैं वो गलत करते हैं, उनको भी दोष लगता है। जिस प्रकार से महाराज जी बोलते रात्रि भोजन अपन कराते हैं शादी में, तो पूरे जितने लोगों को कराएंगे सबका दोष अपने हाथ में जाता, अपने ऊपर जाएगा। इसी प्रकार से ये गलत परंपरा है, इसमें सुधार नहीं करोगे आप तो ऐसे ही लगता रहेगा। अभी हमने देखा कई परिवारों में कि बेचारे पर्युषण में पूरा पर्युषण निकल गया, कई लोगों के अभी पंचकल्याणक निकल जाएंगे, ऐसे और भी जो बड़े बड़े आयोजन होते, विधान होते हैं, कई लोग तो आहार दान से वंचित रह जाते हैं। अब कोई भरोसा नहीं है, अब आपको तो सब मालूम है, हम बता नहीं रहे हैं, हमें मालूम है सब। अब अब तो बस लोग बस कुछ दिन शेष हैं, वही विशेष हैं, बस समझ जाओ इशारे में। अब तो बहुत कम दिन बचे हैं बस, अब कितने दिन मिलेंगे हम नहीं बता सकते हैं, लेकिन अब तो बस गिनती पे गिनने लायक हैं, जितनी उंगलियां हैं ना उससे ज़्यादा दिन नहीं है। अब तो बस पूरा हो गया। जिन लोगों ने लाभ लिया बड़े सौभाग्यशाली थे, पुण्यशाली थे। जो रह गए वो पछताएंगे कि हमने इतना अच्छा समागम मिला था, उस लाभ को नहीं ले पाए। तो इस प्रकार से अपनी चर्चा चल रही थी कि निराशों में आस पैदा करता है, दिलों में विश्वास पैदा करता है। मिट्टी की तो बात अलग है, ईश्वर तो पत्थरों में कोमल घास पैदा करता है। तो इस प्रकार से आप लोग इस महोत्सव को बड़े उत्साहपूर्वक मनाएं और भगवान से यह प्रार्थना करें कि हे प्रभु, मेरे पैरों में इतनी शक्ति देना कि दौड़ दौड़ कर आपके दरवाजे आ सकूं। मुझे ऐसी सद्बुद्धि देना कि सुबह शाम घुटने के बल बैठकर आपको प्रणाम कर सकूं, नमस्कार कर सकूं, नमोस्तु कर सकूं भगवान। और जब तक जीऊं जिह्वा पर आपका नाम लेता रहूं। आचार्य भगवान भी प्रतिदिन जब भगवान के दर्शन करते हैं यही प्रार्थना करते हैं। समाधि भक्ति की ये पंक्तियां हमेशा वो याद करते हैं कि हे भगवान, जब भी मेरा कंठ अवरुद्ध हो आपका नाम स्मरण करते ही मेरा कंठ अवरुद्ध हो रुके। जब भी अंतिम श्वास मेरी निकले हे भगवान आपका नाम लेते ही। आचार्य श्री प्रतिदिन इन पंक्तियों को पढ़ते हैं। आवल्या जिन देव देव भवता श्री पादयो सेव्या। ये समाधि भक्ति की पंक्तियां हैं कि हे भगवान, बालपन से मैंने अभी तक जो आपकी भक्ति है इसका अगर मुझे फल मिले तो बस यह फल मिले कि मैं जब भी अंतिम श्वास लूं, मेरा कंठ अवरुद्ध हो तो आपका नाम स्मरण करते कंठ अवरुद्ध हो। तो और ऐसी आंखें देना, श्रद्धा से झुका हुआ सर देना, सहयोग करते हुए हाथ देना, सतपथ पर चलते हुए पांव देना और स्मरण करता हुआ मन देना, अपनी कृपा दृष्टि और सद्बुद्धि देना कि जिससे भगवान मैं इन आंखों के द्वारा आपका दर्शन करूं, इन कानों के द्वारा जिनवाणी का रसास्वादन अमृत पान करूं और इन पैरों के द्वारा तीर्थ यात्रा और मंदिर के दर्शन करने, आहार दान आदि के निमित्त से मैं विहार करूं या जब भी निकलूं, और इन हाथों के द्वारा अच्छी अच्छी द्रव्यों से पूजन करूं और अच्छी अच्छी सामग्री आपको अर्पण करूं और हे भगवान इन हाथों को जोड़ करके आपको नमस्कार करूं। इस प्रकार से इसका मेरा शरीर का एक एक रोम रोम आपकी भक्ति में बस लगा रहे, यही मेरी भावना है। तो एक कुछ पंक्तियों के माध्यम से, जैसे चांद बिना रात नामुमकिन है, मेरी हर एक सांस अधूरी तुम बिन मेरी हर एक सांस अधूरी तुम बिन है। मैं फकीरों सा तेरे दर आता हूँ, जिस जगह देखूं तुझी को पाता हूँ। जैसे चांद बिना रात नामुमकिन है, मेरी हर एक सांस अधूरी तुम बिन है। तू ही भक्ति है मेरी हर रोज मैं कर लूँ, नाम को तेरे प्रभु हर रोज मैं जप लूँ। तू मेरी मंजिल तू ही मंजिल है जरिया, जो बहे आँखों से दो वो आँख का दरिया। जैसे बिन आँख आ जैसे बिन आंसू आँख नामुमकिन है, मेरी हर एक सांस अधूरी तुम बिन है। जैसे चांद बिना रात नामुमकिन है, मेरी हर एक सांस अधूरी तुम बिन है। यूं तेरे दर के सिवा कहीं और जाऊं मैं, तेरे ही आगे प्रभु ये सर झुकाऊं मैं। मैं मुसाफिर हूँ भटकता तू ठिकाना है, मैं हूँ छोटा सा शहर तू जमाना है। जैसे भाव बिना दर्श नामुमकिन है, मेरी हर एक सांस अधूरी तुम बिन है। जैसे चांद बिना रात नामुमकिन है, मेरी हर एक सांस अधूरी तुम बिन है। मेरी हर एक सांस अधूरी तुम बिन है। इस प्रकार से प्रभु के लिए हमारा एक एक क्षण बीते, प्रभु और गुरु के बिना इस संसार में हर कार्य अधूरा है। इसलिए आचार्य भगवान का आशीर्वाद आया है और सब लोगों को पात्र बन के इस महा आयोजन में, इस महाप्रतिष्ठा में शामिल होना है। ऐसा नहीं सोचना कि हमें क्या करना है, वो तो हैं, वो तो अपना पुण्य कमाएंगे, लेकिन हम देखते रह जाएंगे। कई लोग जब पात्र नहीं बनते हैं तो बाद में कहते हैं कि मैंने बहुत बड़ी गलती की है, क्योंकि मैं नीचे बैठता था, ऊपर देखता था तो अच्छा नहीं लगता था। ये बात तो सही है, ऊपर जो बैठते हैं उनको आनंद आता है, बड़े पास से करीब से उनको सब क्रियाओं में शामिल होने का अवसर प्राप्त होता है। और बड़ी जो प्रतिष्ठा महाप्रतिष्ठा होती है उसमें करीब से भगवान को देखने का अवसर प्राप्त होता है, कैसे पाषाण से परमात्मा बनते। और लोग तो दूर से देखते हैं बस, लेकिन उनको आनंद नहीं आ पाता है। इसलिए ये जो अवसर आने वाला है, महा अवसर है। ऐसा नहीं सोचना कि मैंने तो पहले लिया था। कई लोग सोच रहे होंगे कि हमें माता पिता बनना है, अब पचहत्तर साल की उम्र हो गई, हमने कहा आप माता पिता तो नहीं बन सकते, भगवान के दादा दादी अवश्य बन सकते हैं, क्योंकि भगवान के माता पिता की तो उम्र होती ना, उम्र के हिसाब से। तो आज और कल में निर्णय लेना है, तो आज और कल में बाहर के लोग भी, कई लोगों की खबर आ रही है, इसलिए इधर तो बहुत बड़ी समाज है, यहीं के लोग बने तो आनंद आएगा। कई जगह ऐसा देखा गया कि बाहर के लोग बनते हैं तो लोगों में लोगों को अच्छा नहीं लगता है, इसलिए हमारी तो भावना यही है कि बाहर के नई उम्र के कई लोग हैं ऐसे तैयार है ना, जिनकी उम्र ज़्यादा नहीं है, चालीस के आसपास है, वही बनने को तैयार है, खबर आ रही है। एक बार की बात है, खितौला में पंचकल्याणक होना था, आचार्य श्री को फार्म गए, पहले हम लोग आचार्य श्री के पास भेजते थे फॉर्म, तो आचार्य श्री ने कहा ये क्या है, ये इसमें तो सब ऐसे ही दिख रहे ओवर वाले सब, बोले नए वाले देखो। तो फिर एक व्यक्ति को तैयार किया हमने, खितौला में एक लोकल का व्यक्ति था, अच्छा था, सुंदर सा, बिल्कुल सुंदर सा व्यक्ति था, और तैयार कर लिया, लगभग पचास पचपन की उम्र होगी उसकी, इतनी उम्र का व्यक्ति अच्छा लगता है। और आचार्य श्री भी बहुत खुश हुए। आचार्य श्री नए लोगों को देखते हैं, पीछे लेते हुए देखते हुए ऐसे माता पिता को देखते हैं तो आचार्य श्री भी बड़े खुश होते हैं। कुंडलपुर में तो विदेशों से आकर के माता पिता बने भगवान के, तो यहाँ तो ऐसी स्थिति नहीं है। इसलिए जिन लोगों का कल सम्मान हुआ था, जिन्होंने अच्छे कार्य किए हैं, जो रह गए हैं, अभी कल का दिन और बाकी है, इसके बाद फिर समय तो है ही नहीं, फिर आगे के तो पूरे एक एक तिथि, एक एक डेट बिल्कुल फिक्स है, बिल्कुल है ना। अब एक एक दिन इतना कीमती हो गया है कि अब कोई भी काम एडजस्ट होने में बहुत दिक्कत जाना है, इसलिए समय से सबको आना है और घर के काम सब छोड़ के आना है और देखना है अपन को कि कौन में कितनी दम है और कौन कितना आगे है, कौन इस महाप्रतिष्ठा में, इस वासुपूज्य भगवान की महाप्रतिष्ठा में कौन वासुपूज्य भगवान के प्रति समर्पित है। कल नहीं तो पर तो बस ये आपकी परीक्षा की घड़ी है कि अभी तो हमने देखा उस दिन दीपावली के दिन लोग बातें तो बहुत कर रहे थे, हमारे पास बहुत सारे लोग आए थे, लेकिन सब शांत हो गए। शांत नहीं होना है, हमारे सामने क्यों बोलते हैं फिर? अगर बोलना है तो दिखाओ अपनी कितनी दम है, किसके अंदर कितनी दम है। चुनाव में जैसे दम दिखाते ना चुनाव में, इसी प्रकार से आपके वोट का इंतजार है, आप किसको देते हैं वोट और कौन बनता है इस महा पंचकल्याणक महाप्रतिष्ठा का सौभाग्यशाली व्यक्तित्व। ऐसे लोग आपके सामने आएंगे, उनको हम अपनी आंखों से देखेंगे और पूरी दुनिया में उनकी खबर पहुंचेगी कि ऐसे कौन से महापात्र हैं, महासौभाग्यशाली पात्र हैं जो इस छोटी सी नगरी में छुपे हुए हैं, जो सबके सामने उजागर होंगे और सब देखेंगे उन आंखों से। ऐसी आंखें बड़ी सौभाग्यशाली होंगी जो इन आंखों से हम ऐसे व्यक्ति को देखेंगे कि भगवान के यह माता पिता हैं, यह सौधर्मिंद्र हैं और यह वासुपूज्य भगवान को उच्चासन देने वाले हैं। इन्हीं भावनाओं के साथ आचार्य भगवान गुरुदेव शिक्षण विद्यासागर जी महामुनिराज की।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्रीमती कांता देवी, श्री कीर्तिश, श्रीमती मनीषा, श्री अंशुल, श्रीमती ईशिता, हिमांशु जी रूमी एवं समस्त तलाटी परिवार। फर्म कीर्तिश मोटर पार्ट्स, घाटोल, जिला बांसवाड़ा, राजस्थान। श्री मोहनलाल जी, श्रीमती सुशीला देवी, श्री पारस कुमार, श्रीमती सरोज, प्रवीश, शिम्मी, हेमान्या, धीरावत परिवार। Firm Hukmi Chand Amritlal, H A textile, Ghatol, जिला बांसवाड़ा, राजस्थान। श्रीमती कंकु देवी, श्री सुरेश चंद्र, श्रीमती संगीता, श्री सुधांशु, श्रीमती दिव्या, श्री अंशुल, श्रीमती आस्था, रियार्थ मुंगाड़िया परिवार। फर्म रियार्थ एम्पोरियम, घाटोल, जिला बांसवाड़ा, राजस्थान।